Good evening everyone. आज एक ब्रीफ INTRODUCTION करते हैं APICULTURE का। APICULTURE क्या है? एपी, अगर APICULTURE if you see it is derived from two words that is Apis and culture. इसका मतलब क्या? कल्चरिंग ऑफ एपिस। एपिस क्या है? हनी बीज का एक जीनस है, ठीक है, यानी कि culturing of honey bees is known as APICULTURE. अगर हम इसकी टेक्निकल डेफिनेशन देखें तो क्या है? APICULTURE is rearing and management of honey bees for commercial production of honey and other products like beeswax, propolis, royal jelly, bee pollen, bee venom etcetera. ये देखो आप, ये देखो, ये एक, ये बी की, बी कीपर है। बी कीपर को एपियरिस्ट भी बोलते हैं, ठीक है। और वो प्लेस जहाँ पर एपी, APICULTURE किया जाता है उसको बोलते हैं एपियरी, या इसको बी यार्ड भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये बी कीपर कल्चर कर रहा है हनी बीज को to get the products like to honey, bee pollen, royal jelly. ये देखो रॉयल जेली, रॉयल जेली जो है हनी बी के वर्कर्स बनाते हैं उनके सलाइवा की मदद से, और रॉयल जेली जो है एक्सक्लूसिवली बी कॉलोनी की क्वीन को फीड करने के लिए बनाया जाता है by the workers of the hive. Propolis, propolis जो है, जो अनवांटेड ओपनिंग है हाइव की, वहाँ पर हनी बी क्या करेगी, अपने सलाइवा के साथ बी वैक्स मिक्स करेगी, और बी वैक्स के साथ जो है बहुत सारे जो ना प्लांट प्रोडक्ट हैं, जैसे कोई सैप है, जैसे कोई ट्री पर या कोई बर्ड है, तो इस तरह के बॉटनिकल प्रोडक्ट को मिक्स करके एक सीलेंट बनाया जाता है, ठीक है ना। सीलेंट यानी कि एक चीज़, एक सील करने वाला एक रेजिनस एक पदार्थ बनाया जाता है, एक रेजिनस प्रोडक्ट बनाया जाता है, जिससे कि जो ओपनिंग्स हैं वो सील हो जाए। छोटे छोटे देखो मैं बताती हूँ, ये देखो छोटे छोटे वो है ना ओपनिंग है ना इन, और ये देखो ये दूसरी ओपनिंग है जो क्लोज्ड ओपनिंग है, तो ये क्लोज किससे की हुई है, ये क्लोज करी हुई है प्रोपोलिस से, ठीक है। और प्रोपोलिस क्या है, प्रोपोलिस एक सीलेंट है ताकि कॉलोनी में या बी हाइव में कोई इन्फेक्शन ना हो। अगर हम एक्सट्रैक्ट करें ना तो ये देखो ये प्रोपोलिस है, प्रोपोलिस ऐसा दिखाई देता है, ठीक है ना। इसके अलावा if you see प्रोपो बी वैक्स भी आ, जो हनी बी के जो हाइव है जिससे बनता है, बी वैक्स भी उससे हमें मिलती है, प्लस बी वेनम यानी कि बी के जो स्टिंग में जो उसका कांटा होता है उसके स्टिंग, उसको स्टिंग बोलते हैं, स्टिंग में जो केमिकल है उसको हम बी वेनम बोलेंगे, और इसकी अपनी मेडिसिनल इम्पॉर्टेंस है, राइट। तो अब आप समझ गए ना कि हम जो है APICULTURE पेपर पढ़ाने का क्या मतलब है। ये आपका स्किल एनहेंसमेंट कोर्स में इसीलिए इंट्रोड्यूस किया है, so that you come to know what exactly APICULTURE is. I think this is sufficient for a brief introduction of APICULTURE. Thank you very much.